पहले बात करेंगे आज के पंचानक एक जून 2022 जेश्ट मा सुक्लपक्ष दुतियातिती बुद्दवार का दिन है म्रग शिरा नक्षत्र है नक्षत्र देवता चंद्रमा नक्षत्र स्वामी मंगल शूली योग है इस योग की पहली पांच घटी सभी अच्छे कारियों के ल अच्छक नहीं है सुरियोदय प्राता पांच बज़ के 24 मिनट पर संपन्न हो चुका है सुरियास्त सायमकाल साथ बज़ के 14 मिनट पर संपन्न होगा रहुकाल दोपहर बारा बज़े से डेड़ बज़े के मद्द रहुकाल है कोई भी मांगलिक कारे वर्जित है दिसासूल में यात्रा करना कष्टकारी होता है बहुत अच्छा हो भवान गड़ेश जी का इसमर्ण की ये दूर्बा चड़ाइए और तिल गोड़ दही का सेवन करके आप यात्रा कर सकते हैं रंगों की बात करें तो पीला लेवन कलर मस्टर्ड कलर इन से संबंदित जो रंग है वो तमाम प्रकार की सरकारी नौकरी और मार्केटिंग बिजनस में कैरियर बनाना चाहते हैं लेकिन कुछ लोगों की बचपन से ही खेलों में रूची हो जाती है वो स्पोर्समैन बनना चाहते हैं और वो क्रिकेट देख करके क्रिकेटर बनना चाहेंगे फुटवाल देख करक अपना जैसे खिलाडियों ने आप जानते ही हैं अपने स्पोर्ट के वज़े से उन्होंने देश का नाम कहां से कहां तक पहुचाया है दरसल जो तिसी अधरिश्टिकोर्ड से यदि देखा जाये तो किसी व्यक्ति विशेश की प्रतिभा का उदय होता है तो इसमें उसकी है ग्रहों की विशेश भूमिका होती है क्योंकि अगर किसी ने ध्यान दीजेगा सफल खिलाडी बनना है तो उसकी छमताओं का आकलन करने के साथ साथ कुंडली में उसके ग्रहों का आकलन करना भी बहुत जोरू है उनका एसेस्मेंट करना बहुत जोरू है कोई संदे नही कि उस बच्चे को एक अच्छी ट्रेडिंग दे करके एक सफल खिलाडी आप बना सकते हैं लेकिन ग्रहों का एसेस्मेंट बहुत जरू है आज के सो में हम इसी बारे में जानेंगे लेकिन सबसे पहले जानेंगे भविश्यफल चार राशियों का भविश्यफल क्या कहता है नेशरासी गोचर के ग्रह लग्ड कुड़ली को देखा जाए राहू शुक्र का प्रभाव नचाहते हुए भी छोटे छोटे विशय को लेकर के परिवार में जगड़ा करवाएगा तनाव करवाएगा पति-पत्नी के बीच में विवाद बढ़ सकता है साउधान रहिए सद्भाव कायम किए और व्यापार में थोड़ा मन लगाईए क्योंकि बुद्ध की दुरूबलता की बज़े से व्यापार में किसी ना किसी प्रकार का बड़ा नुकसान हो सकता है एक दिरड़ाए एक दिरड़ाए बड़ा नुकसान कर देगा ध्यान दीजेगा आज की दिन आर्ति कहानी भी हो सकती है वैसे विदेश से कोई न कोई सुबसमाचार बिजनिस को लेकर के जरूर मिलेगा और स्वास्त पर आपको ध्यान दे रहा है बिर्शब राशी गोचर के ग्रेय लंग्र कुडली को देखे तो परिवार में सांती सद्भाव का बता बरण बन रहा है चाहे पारिवारिक विसे हो या बच्चों की पढ़ाई हो चंद्रमा का प्रभाव आज के दिन आप ही समस्याओं को सुल्जाएंगे इसलिए बहुत ही आनंद और भगवान की कृपा से आपका दिन अच्छा होने बाला है आज आप लोग बैट करके अपनी अपनी समस्याओं को डिसकस कीजिए सलुशन निकल जाएगा और बिवाद सबाप्त हो जाएगा आज का दिन बड़ा अहम है बिवाद सबाप्त करने के लिए परिवार और बच्चों के विकास पर भी आपको फोकस करदा है आउधर बिजनस में सेर मार्केट और निवेश जगत के लिए बुद्ध और शुक्र की बड़ी करपा है सेर मार्केट बे किया गया निवेश फलदायक हो सकता लेकि छोटा निवेश कीजिएगा बड़ा निवेश अभी नहीं करदा है बात करेंगे मितुन राशिकी लगन कुडली और गोचर के ग्राए परिवार में सुख सांती सनियम के साथ समय बेतीत करे ग्रहों की साथ से कर देखा जाये तो चद्रमा और शुक्र का बला साती साथ जो बुद्ध की इस्ति है सुख सांती का वाताबरण बना देगे और एक विशेस बात जो बिगड़े हुए काम है वो बन सकते हैं यहां ब्रेक अप है वहां सलुशन निकलेगा बात्चित कीजिए अनकूलता है पॉजिटिविटी है आज दिन बहुत स्ट्रॉंग है सारे काम बनेंगे और ग्रहों की जो इस्तिती बन रही है नौकरी पेसा वाले लोग के लिए भी सुप समाचार है उनके कारेले में जो भी अपने काम काज को लेकर के चीज़े चले आज उनकी परसंसा होगी इंक्रिमेंट लग सकता है बदोननती हो सकती है पद परिवड़तन हो सकता है जिमेदारी मिल सकती है गोचर के ग्रहों लगन कुडली को देखें चिंता से मुक्त होंगे, आत्मी स्वास में ब्रद्धी होगी नौकरी और ब्योसाय के छेतर में भी सुपसमाचार मिलने वाला है उन खासका सोले चांदी में निवेस करदा चाते तो कर सकते हैं और जो लोग दुख दोतपात से सम्मंदित ब्यापार है उसमें भी निवेस करना चाते तो वो भी उनके लिए अच्छा समय है कानूनी मामलों में साउधानी बरतियेगा, वहीं महिलाएं आज अपने साथ सज्जा सुरंगार पर विशेश ध्यान दे और स्वास्त को ले करके आप सतर्क हो जाईए लगन एवम लगनेश जीवन के किसी भी छेतर में सफलता कि पहली सर्थ कुंडली में लगन और लगन के लॉड का मजबूत होना बहुत जिरूए लगन के निगरी क्या है इन दोनों से ब्यक्तिके बेहतर स्वास्त का पता चल होने से आन्य प्रकार से उसका बली होना बहुत आउस्चक है अच्छे खिलाडी के लिए बहुत जरूरी है तृती भाव जो परक्रम भाव कहलाता है बीरता शौरता इसलिए किसी भी खिलाडी के लिए उसकी कुंडली का तीसरा भाव बहुत मजबूत होना चाहिए क्योंकि एक खिलाडी में साहस का होना बहुत जरूरी है। और कॉंडली का जो तीसरा भाह है पराक्रम और साहस का भाह है। अगर तीसरा भाह मजबूत नहीं है तो खिलाडी नहीं बन पाएगी। मैदान मैदान में ही बिरुदियों का सामना करना पड़ेगा और परशानी बढ़ जाएगी भलेही उस खेल को जीतने या उसके आसपास की बिरुदियों से अच्छी रणनीत क्यों ना बनाएं जेकिन असफलता मिलेगी खिलाडियों के लिए सबसे अहम और साहस और पराक्रम का होना माना जाता है इसलिए कुडली में तृतिय भाव और तृतिय भाव के जो स्वामी हैं वो भी कुडली में बलवान होने चाहिए उनकी डिगरी मजबूत होनी चाहिए तब ही आप एक अच्छे खिलाडी बन सकते ह अब बात करेंगी अगली चाहराशियों की शिंधराशी गोचर के गरहा है लगने कुडली पारिवारिक समस्याओं को लेकर के आज आपकी चिंता बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी कुछ ना कुछ पारिवारिक समस्याओं आज आपकी चारों तरफ रहेंगी तनाव का बाता बढ़ रहेगा अपती पत्नी में उन्हीं बातों को लेकर के जगड़ा बढ़ सकता है बच्चों के आपसी जगड़े हो सकते है जहाँ जॉइन फैमली है वहाँ तो जगड़ा ब लोग हैं तो कोई भी काम करने से पहले आज आप साउधानी बरतियेगा नुकसान का योग है तो गोचर के ग्रह लगने कुड़ेली बुद्ध शुक्र और चंद्रमा इनके प्रभाव को देखा जाए तो परिवार में किसी विशय को लेकर के लोगों में आपसी मन का परित्या कर दिए उसमें अहम नाटकराए आपस में सामंजे से बनाईए प्रेम सद्भाव बनाईए माता पिता और परिवार के अन्य सदस्यों की खुसी भी आपके लिए बहुत ज़रूरी इसी से परिवार का विकास होता है उदर विदेश यात्रा विदेश से देता है आज लाब भी लेगा तुलारासी गोचर के ग्रह और लंग्ड कुडली को देखे आप अपने परिवार के विकास की योजनाय बनाईए और देखा जाए तो बच्चों पर भी ध्यान देना बहुत आउश्चक है बच्चों को लेकर के लापरवाहि मत कीजिए माता पिता की सेवा और उनके स्वास्त पर विशेश प्रकार से आपको ध्यान देना है उनके प्रसंद रहने से असिरवाद ही नहीं मिलता है ग्रह दोस भी समाप्त हो जाते हैं अब परिवार के विकास की संभावनाय प्रवल हो जाते हैं वहीं नौकरी की बात करें नौकरी के चेतर में आज समस्या आएगी कुछ चैलेंजेज आपके सामने आएंगे घवड़ाईए गरही कोई बड़ा प्रोजेक्ट भी आपके सामने आ सकता है लेकिन आपको करदा क्या है आपके जो भी सीनियर हैं आपके क्राम से संतुष्ट नहीं रहेंगे वहां पर आपको सौ टे समय देख रहे हैं पूरे परिवार में से सामंजर स्प्रेम बनेगा और यहादी घर मकान बदलना चाहते हैं तो बदल सकते हैं बहुत ब्रहें अच्छे संसुझे बरेंगे कुछ नयलोगों से रिस्टे बरेंगे लोग आपकी बात पर विश्वास करेंगे यदि कोई प्रस्ताओ अपने सीनियर को आप देना चाहते हैं तो आज बढ़ाईए क्यों ना सेलरी बढ़ाने का प्रस्ताओ बात कर लिए लगन एबम लगनेश जीवन के किसी भी छेत्र में सफलता की पहली सर्थ कुंडली में लगन और लगने के स्वामी का मजबूत होना है इन ही दोनों से ब्यक्ति का बेहतर स्वास्त ग्यातो होता है अग कुंडली में लगन लगनेश का सुप्रभाव सुप ग्रहों के दृष्टी में होना अन्परकार से बली होना ये खेल के छेत्र में बड़ी भूमिका आदा करते हैं इसके अलाबा कुलेली के पाच्वे भाव यानि बुद्धी का जो भाव वो भी बहुत जरूरी है निरड़े सकती है बुद्धी है जो कि खिलारी की प्रतिभा और दक्षित आचुकि वहाँ कोई निरड़े लेडा है चटा भाव प्रतियोगिता यानि वहां भी प्रतिशपर्दा है वह भी बहुत इंपॉर्टेट है संघर्स का इस्थार किसी बितरे प्रतिशपर्दा में बिरोधी पक्षिपर आपको हाभी होना है और उसे पीछे करदा इसलिए चटे भाव और उसके लाट का भी कुंडल है जो भागे भाव है वो भी बहुत महत्पूर है इससे आईश्वर की प्राप्ति होती है कम प्रयाज से बड़ी सफलता बिलती है अदसंभाव कर्म और प्रसिद्धी का है जबकि एकादस भी सभी तरीके की उपलब्दियों एवं लाब का इस्थान है इसलिए कुंडली इन भाव और इन भाव के स्वामियों का कुंडली में बलवान होना बहुत आउसे जिससे खिलाडी के लिए बड़ी ख्याती बड़ी सफलता बड़ी उपलब्दी बिले ऐसा ना हो कि डिस्टिक और स्टेट खेल करके ही वहीं समापन हो जाए अंतरास्टी खेल तक अगर पहुचना है तो कुंडली दुरुस्त कीजिए अब बात करेंगे अगली चार राशियों की धनुराशी गोचर के ग्रायन लंगने कुंडली को देखे तो पारिवारिक सद्वाओं का समय बंद्रा बच्चों के विकास की सम्भावना उनका एजुकेशनल लाप भी बिलेगा अधाल्य है आज उसका सवच्चान निकल सकता है फ्रया किजिए मुकदमा सुरू करना चाहते हैं कोई रिट्फाइल करना चाहते हैं कोई अप्लिकेशन मुप करना चाहते हैं सुब्समय है अधिन वीट मिई अदि हैsurकल नों को दो इन इन करके आपका दिन भाग्योदय मेफ रवर्वर्वट्पूर जाने और मकर राशी कैया लगर कुदिली आपके बच्चे आपके कष्ट का कारण सकते एपके बच्चे ही आपको तक्लीप देंगे मानसिक बेद्रा देंगे मानसिक कर Gisans bus के जिनता बेवहार आपकी चिंता का बजह बनेगा मांसिक कष्ट पहुंचेगा बहुत अच्छा हो आप क्या करें अगर आप इस समस्या को सूझ भूज से दिरने लिए बच्चे पर प्रेशर बदाईए उससे समझा पुझा के बातचीत करके उसको लेबल पिलाईए सामन्जस के ब्यापार से संबंधित जो भी लोग काम करते हैं ध्यान दीजिएगा उनके लिए बहुत अच्छा सबय है कुम्बराशी लगन कुडली गोचर करें किसी बात को लेकर के क्या बताते हैं मन में नेगिटिविटी आएगी मन में अच्छे बिचार अच्छे भाव नहीं आ पिता माता पिता माता पिता बच्चा सन्यम और सांती से काम लीजिए परिवार में सामन जस्मिन वहीं दप्तर की बात करें यहां भी आप सन्यम बढ़ते है आज ग्रहों किस्तिती अच्छी नहीं कोई व्यक्ति वहां पर आपसे जगड़ा करवाने की प्लानिंग कर रहा ह मीन राशी गोचर के ग्रह परिवार में सुक्सांती का बाता बरण बनाने जा रहे हैं ग्रहों का सन्योग देखा जाए तो माता पिता से लाप की सम्हावना है फोन उठाईए उनको फोन कीजिए अगर आप दूर रहते हैं यदि नजदीक है तो जाइए उनका असिरबाद देघ्या दर्शन कीजिए उनके सेवा कीजिए आज मता पिता से लब देगा चाहे वह आसिरबाद के रूप में हूँ चाहे वो काइन के रुखनों और आपको पत्नी का सहयोग बिल सकता है मनाईए बात्चित कीजिए प्रसंद कीजिए जो भी महिला साथ काम करती है आपको उसका भी सहयोग आफिस बिलेगा बात कीजिए दिन सुब होगा धनलाप का प्रवल योग है नौकरी काम काज की जगह भी सु आनेंगे आज जन्मे हुए बच्चों का भविश्य फल एक जून 2022 को जन्म लेने वाले बच्चे म्रग सिरानक्षत्र सूल योग और आज चैंद्रमा मिथुन राशी पे रहने वाले हैं लग्ड कुडली के अनुसार जीवन के प्रारंभिक तीन बर्स सारीरिक कष्ट परस सिक्षा के छेत्र में बाधा रहेगी 11 बर्स के बाद से बच्चे का भाग्योदय आपको दिखेगा 11 बर्स तक जो है अच्छा नहीं उसके लिए भगवान संकर जी के उपासना कीजिए ग्रभों की सांती करवाईए जिससे की सब अच्छा रहे और सनी का समाधान भी करदा बहुत आवश्यक है जीवन आसान होगा संघर्स नहीं होगा और जीवन सार्थक होगा सफल होगा बच्चे का वही आज जिनका जन्वदिन है उनके प्रारंभिक महीने लापकारी है नौकरी की प्राप्ति धनलाब मुकद्बे में बिजय और गुप्त धनलाब का भी योग बन रहा है प्रारभ इच्छे बने और सात्वे से दस्वा बहिना इसमें बिबाद जगड़ा पति-पत्नी में विबाद व्यापार में नुक्सान धोखे की संभावना वहीं 11-12 महीना स्वास्त के लिए संकट लेकर के आएगा बहुत अच्छा हो भगवान स्यू की आराध करें उबर आल एसेस्मेंट कर दे के बाद आपका जो भागी प्रतिस्त में बता रहा हूं 64% जन्वे दिन मंगल मैं